ओम घोरेब्यो अट गोरेब्यो गोर गोरतरेव्या सरविभ्या सरवसरविभ्यो नमस्ते अस्तु दुदूरूबभ्या स्वागत है आपका आचारेवानी में, मैं आचारे डॉक्टर विक्रमदीत आपके साथ हूँ सावन का महीना इस जुलाई के महीने में आरंभ होगा और बहुत सुन्दर अबसर बनने वाला है इस बार इसे मीन दाशी वालों की बात करें तो मीन दाशी वालों के लिफ एका पहला चरण जुलाई का समय है कई ग्रहों का परिवर्तन की सूचना लेकि…. मंगल सुबह सुबह परिवर्टित हो चुके हैं जुलाई के पहले दिनी परिवर्टन का योग बनाएंगे और जिस पका से मंगल कई कमजोर स्थिती में चल रहे थे पिछले करीक परी 50 दिनों से तो अब मंगल प्रशस्त होकर बिलकुल बल शाली होकर सामने आ गये हैं और आ बنागे थे इसा रहेगा आपके लिए शदीमंगल का योग केवल जो आने वाले कारीक परी 50 दिन का योग बनने वाला है वहीं विश्यश्बठार पे और है जुकुल के करिवर्टन का परिवर्तन है और शुक्र बुद्ध जो है विश्यश्बड़ पर परिवर्तन करकर आपकी managing capacity में कुछ परिवर्तन किस्ते दिखाई देती है तो आप ध्यान रखिएगा क्योंकि बुद्ध का परिवर्तन जब होगा वो आपकी managing, organizing capacity में कई प्रकारी कमी लाने के योग दे सकता है आपके aggressiveness को बढ़ा सकता है मंगल शनी की योथी पहले ही चल रही है और वो आपके लिए कुछ समस्या खड़ी कर सकता है तो उसका इलाज पहले सी आपको निकाल के रखना है वहीं जब मंगल का परिवर्तन हुआ तो साथ साथ शुक्र का परिवर्तन भी होने वाला है एक तरफ तो इस शुक्र का परिवर्तन आपके लिए जो परिवर्तन योग बना रहा है वो पॉजिटिव इस परकार से बना रहा है कि आपके लिए विजे के योग ला रहा है लेकिन साथ साथ कुछ मुकत में इत्यादी चल रहे हैं उसमें आपके विजे के योग बन सकते हैं लेकिन मंगल और शनी का टक्राव जो है वो नए जगडे भी उत्पन करने के योग बना रहा है उनसे आपको बचने का प्रयास करना है तो खेर आप देखने सिलसलेवार कि कैसा रहेगा समय आपके लिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एक जुलाई की तो एक जुलाई को पंचांग के अनुसार से समझ लें क्या आप पंचांग कह रहा है एक जुलाई को विशेशतर पर पंचांग की स्तिती ऐसी है कि शनीवार का अफसर है त्रियोदशी तिती है और विश्चिक में चल रहे हैं चंद्रमा और शनी प्रदोश का योग बना हुआ है साथ साथ मंगल सिंग में आ गये है ये ग्रहों की स्तिती विशेशतर पर दिखाती है कि आपकी राशी के अनुसार से आपके लिए समय अनुकूल है के वाल आपको शांत रखते हुए अपने कार्यों में आपको संलित्र करने का परयास करना है और हमें दिखाई देता है कि आपकी सरल्टा से ही आपकी जो विशेश तरपे लापके स्तिती बनेगी लेकिन इस बात का ध्यान दा कि कोई सरलता का आपका नाजाईस फाइदा ना उठाले कई बार वेक्ति क्या होता है जगड़े से बचने के लिए बहुत ज़्यादा सरल बनने का थोड़ा कमजोर रहने का प्रयास कर सकता है क्योंकि मंगा जिस प्रकार की स्तिधी गया है कि लोग आपको कमजोर भी समझ सकते हैं तो नहीं उसके लिए भी आपको ध्यान दगते हुआ कारी करने की जरूवत है तो आप कोशिश करें शनी के दोशों को दूर करने के लिए शनी प्रदोश का शुब योग बन गया है तो कोशिश करें मवान शिव का दूध में थोड़े तिल डाल कर या भस्मिन के द्वारा भगवान का विशेक करें आपके कश्ट दूर होने के योग बनेंगे साथ-साथ आप कोशिशे करें आज की सुब्ध तिति में कुछ दानपुन्ने करने का प्रयास करें आपके ग्रहों के अनुसार से आज दूद का दान भी आपके लिए बड़ा सिष्ट रहेगा दो जुराई को विशेक करें तो उस दिन रविवार का अवसर है चतुदशी तिति है सत्य नारायन जी का वरत उस दिन किया जाएगा क्योंकि शाम को पूर्णिमा का योग बन जाएगा साथ साथ एक बात का और ध्यान रखें जो जातक आज जन्म लेंगे विशेशतर पर दो जुराई को उनके लिए इस बात का ध्यान रखना जरूरी है गंड मूल नक्षित्र जेश्ठा उस दिन विद्देमान है तो उनकी मूल शांती अवश्य कराने का प्रयास करना चाहिए घरवालों को अनिता वो जातक अपने घर के लिए, परिवार के लिए, स्वयम के लिए, माता पिता के लिए भारी होगा छत्तिनान वृत भी है तो कोशिशे करें, भगवान का स्तवन भी करें, पूजन करें, आपके लिए स्तिती अच्छी रहेगी, चद्रमा का जो परिवर्तन आपके लिए होने जा रहा है, वो आपके लिए अच्छा है, शुब है, आपके कार्यों की विशेशतोर पर प्रशनशा होने के योग बंते दिखाई दे रहे हैं, आपके लिए शुब स्तिती है, आपके लिए आगे बढ़ने की स्तिती बंती दिखाई दे रही है, तीन जुलाई को ग्रहों की गणना विशेशतोर पर दिखाती है, कि सोमवार का अवसर पूर्णमा, व्यास पूर्णमा की तिती है, आसाड मास की प प्रयास करना चाहिए ग्रहों की स्थिति दिखाती है कि समय आपके अनुकूल बना हुआ है प्रशस्त आपका वातवर्ण रहेगा और एक बात का ध्यान लगना है शनी मालाज 11 भाव में 12 भाव में वक्री होके चल रहे हैं और मंगल का पदारपन जिस परकास से 6 भाव में पर ननिहाल की स्थिति में अपने परिवार के साथ रिष्टोदारों के साथ अपने समन्दों को आपको ठीक रखने का प्रयास करना चाहिए चोटी-चोटी बातों में कुछ अन्नेसेजरी की क्लैशिस आपको परिशान कर सकते हैं तो इस बात का ध्यान लगते हुए कारे क करेंगे तो बहुत शुभ होगा है .... हम बात कर लेते हैं चार जुलाई की … चार जुलाई को मंगलवार का अवसर है और शुभ टिति है बहुत उस दिन सावन का महीना आरंभ हो रहा है सावन भवान शिव को प्रसंद करने का महीना होता है जब भवान शेव विष्णु जो है शेशयया में चले आते हैं विष्णाम करने के लिए तो शिव समस्त संसार का आधिपत्य समालते हैं भवान विश्णु की जो शेष शेया में जब विश्राम करने की स्तिती में तो ऐसे में भवान बोलेनात को प्रस्तित करने का सबसे बढ़िया शुब अवसर सावन का महीना और इस बार तो ग्रहगरना ऐसी बनी हुई है कि सावन का महीना 30 नहीं 60 दिन का हो गया है महीने के आसपास का सावन का महीना चल रहा है तो हमने इस शुब तिती का इस शुब समय का लाब लेने के लिए विवेकरनाद योग आश्रम में साथ दिवस का रुद्राभिशिक रखा है जो हर रोज पुरदोशकाल में किया जाएगा आप भी उसमें समलित हो सकते हैं जो आ ब्रामनों के द्वारा अपने प्रदिनित के रूप में उनके द्वारा अभिशेक करवा कर आप इस सावन के वहीने में लाब ले सकते हैं इस संबूर्ण कारिक्रमों को विशेश्टार पर हमारे फेस्बुक पर और हमारे चैनल पर लाइव भी किया जाएगा आप उसका ल परिवरतन आपके लिए पॉजिटिव चेंजिस लाने के योग बनाएगा तो आपको अपने अंदर पॉजिटिव चेंजिस आएं उनको उनसे विशेश्टार पर लाब लेने की स्थि उत्पन्द करनी चाहिए आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए पांच जुलाई को ग्रह गणना विशेश्टार पर दिखा रहे ही कि बुद्वार का अफसर दुतिया तिथी और इस दिन दुतिया तिथी विशेश्टार पर जो ग्रहों का योगा योग बना रही है उस दिन ग्रहों के गणना के अनुसार से भद्रा की स्थिदी बन जाएगी रात्त्री में जिन खेयर रात्री में कोई important काम नहीं होता है, रात्री को 8 बजे के बाद भद्राश देती रहेगी, तो उसके बाद रात्री में कोई बन्याकार आरम कहां होता है, जहान होने की बाद चल रही हो, तो उसको avoid करने का प्रयास करना चाहिए, सुबह के करी-करी 8 बजे तक भद् फिरने के कारण से शरी में ठकावट ना हो, धनाने के योग तो बन रहे हैं, विशेशतर पर लाब किस्तिती प्रशस्त है, positive changes होंगे, तो इस बात का साफ-साफ दिखाई दे रहा है, लेकिन बेकार के भ्रमन भी प्यार में चक्कत इंदरों ऐसे चल रहा है, बहुत ज़्य लेकिन चतूर्थी उस दिन शैब हो रही है, तो ये नए कारें के लिए दिन प्रशस्त नहीं माना जाता है, तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए, आपको साथ-साथ दो-दो ग्रहों का परिवर्तन का योग भी है, सिंग राशी में शुक्र का प्रवेश होगा, और कुम राशी में चंद्रमा का प्रवेश होने के योग बरेंगे, तो सुबह का समय तो आपके लिए शुप दिखाई देता है, कि लिए शाम का समय कुछ खर्चें को बढ़ाने वाला दिखाई देता है, तो इस बात का ध्यान रखते हुए कारे करें, और जैसा हमने कहा कि नया का आरब ना करें, क्योंकि तिति चतोति वैसे ही रिखता तिति और वो शेय भी हो गई है, तो इस बात का ध्यान रखते हुए कारे करना चाहिए, साथ जुलाई को ग्रहों की गड़ना विशेशतार पर पंचांग की स्तिति समझें, शुक्रवार का उफसर पंचमी तिति, कुम्बराशी में चल रहे हैं, और कुम्बराशी में शनी के साथ सामने मंगल की स्तिति और साथ-साथ शुक्र का उसके साथ योग, धन आने और जाने दोनों के योग बन सकते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि विलासिता के कारण से धन ज्यादा ना खर्च हो का आठ जुलाई को ग्रहों की स्थिति दिखाती है शनिवार का अफसर कन्या राशी विशेश्टार पर शष्टी तिति है और मीन राशी में चद्मा का परवेश होने के योग है और साथ साथ कर्क राशी में बुद्ध बदल रहे हैं अपना स्थान तो ये ग्रहे दिखाते ह है कि आपके लिए विशेश्टार पर ग्रहों की स्थिति ऐसी दिखाई देती है कि एक तरफ से विचारों में कुछ नया परिवर्तन आने के योग बरेंगे लेकिन बुद्ध है अस्त इस वात थोड़ी मैनेजिंग कैपसिटी में इस बात का ध्यान रखना है कि कुछ कमी आ सकती है लेकिन फिर भी विचार बड़े अच्छे रहेंगे विचारों के द्वारा पॉजिटिव चेंजिस आने के योग दिखाई देते हैं वो विचार आपको लाप की स्थिति में भी दे सकते हैं तो इस बात का ध्यान रखते हुए कारे करना चाहिए जो दुपहर के चन्दमा का परिवर्तन है वो आपके लिए शुब दिखाई देता है उस चन्दमा के परिवर्तन से आपके लिए कुछ नए विचारों का उदे होगा और वो आपके नुकसान को भी कम करने के योग बनाएंगे ऐसे में अपने ग्रहों को ठीक करने के लिए आप सावन का मह चल रहा है तो ऐसे में थोड़ा पानी के अंदर गंगा जल के अंदर जल ले कर जल ले और तिल डाल कर ओम नमस्यवाय का जब करते हैं भवान शिव का सुबह सुबह अभिशेक करें शनी भी आपके अनुकूल हो जाएंगे शनी को अनुकूल करना इस बहुत ज़रूरी है द्वादश में भाव गई शनी महराज आपकी राशी में चल रहे हैं और द्वादश में भारव भाव जो है वो खर्चे का भाव है शनी महराज स्वग्रही होके चल रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए देखिए क्रूर ग्रहे है शनी महराज और वो स्वग्रही होकर जब वक्री हो जाते हैं तो थोड़े अनिष्ट कारी हो जाते हैं तो इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए इसलिए हमने यह आपको उपाय बताया है इस बात इसके उपाय अवश्य करने का प्रयास करें, तिल डाल कर जल में भवान का भीशिक करें, कष्ट दूर होंगे 9 जुलाई को ग्रहों गड़ना दिखाती है कि रविवार का असर सब्तमी तिति उसके उपरांत अश्टमी तिति का आगवन कालाश्टमी का शुपयोग देखे सावन का महीना चल रहा है सावन के महीने में अश्टमी जो है, वो विशेश्टर पर कृष्ण बख्ष की जो अश्टमी होती है, शिव से बहुत बड़िया संबन्द रखती है क्यों? क्योंकि विशेश्टर पर अश्टमी का संबन्द भवान शिव से क्योंकि उसी दिन अश्टमी के दिने ही भवान शिव की विशेशतर पे शिवलिंग के रूप में पूजन आरम हुआ था उसी दिन से शिव के शिवलिंग के रूप में विशेशतर पे भवान का स्वरूप का निर्मान किया गया आता तो सबसे पहले उस दिन इसलिए अश्टमी तिथी भवान शिव के लिए प्रशस्त होती है दूसी तरफ अश्टमी तिथी दुर्गा जी के लिए भी है भवती पारवती जी लिए प्रशस्त माली गई है तो ऐसे में सुन्दा तरीके से भवाल श्यवपारवती का अभिशेक करें, पूजन करें, उनका पंचोप चार पूजन करके बिलुपत्र भवान को अर्पित करें, पुश्प भवान को अर्पित करें, और उनका समस्त प्रकार से आशिरवाद लेने का प्रयास करें, सावन का बिकार के आप इस बात का ध्यान लखें, कहीं आप जो खर्चे बिकार के ना पाले हैं। शनी महाराज स्वग्रेयों के बारवे भाव में बैठे हुएं, कुछ जुर्माने करने के योग बना सकते हैं, उससे आपको बचना चाहिए, नियम का पालन करते हुए कारी करने का प्रयास करना चाहिए। 10 जुलाई को ग्रहों की गड़ना सोमवार का अफसर अश्टमी तिति, उद्यातिति के रूप में विद्यमान है और उस दिन सावन का पहला सोमवार है। आप भी उस सुंदर काली करम में सम्मिलित हो सकते हैं, जो आसपास हैं, दिल्ली में है, रविवार को हर रोज उस अभिशेक के अंदर शाम को 6-8 के बीच में सम्मिलित होकर भवान का दर्शन कर पूजन का लाब अवश्य ले सकते हैं। अच्छा दिखाई देता है, आपके लिए शुब योग बनाता दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको अपने खर्चों को थोड़ा बैलेंस करते हुए कारे करने की जरूआ थे और परिवार में शान्ती बनाए रखने की जरूआ थे। तो आपके लिए शुब होगा। नमशकार।